एक साधक ने अपने गुरु से सवाल किया कि गुरुदेव, सत्संग समाप्त होने के बाद हम लोग दुकान और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उलझ जाते हैं, घर परिवार में उलझ जाते हैं तो फिर सत्संग सुनने का फ़ायदा क्या है? गुरु ने कहा, एक पत्थर को पानी में डाल दो, वो गलेगा नहीं, पर जितनी देर वो पानी में रहेगा, सूरज की गर्मी से बचा हुआ रहेगा। उसी तरह 45 मिनट का आज तुमने मेरा सत्संग सुना है, लेकिन उस 45 मिनट तक तुमने कोई बुरा कर्म नहीं किया है, बुरे विचार नहीं किए। इसलिए दुनिया के हज़ारों काम को छोड़कर रोज़ाना सत्संग के लिए समय निकालिए। लगातार इस कर्म को करके आप अपने बुरे विचार और बुरे कर्मों से दूर हो जाएँगे। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 19 दिसंबर, सोमवार, सफला एकादशी का आज का राशिफल। आज सफला एकादशी है, इसका महात्म्य भी बताऊँगा और राशि के अनुसार विशेष उपाय भी बताऊँगा। प्रिय साथियों, अगर आप उससे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो आज मैं जोधपुर में ही हूँ इक्कीस दिसंबर को, तेईस दिसंबर को मैं दिन भर मुंबई में हूँ, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस दिसंबर को पणजी गोवा में हूँ, पाँच जनवरी दिल्ली, छह जनवरी को मुंबई और सात और आठ जनवरी को हैदराबाद और बेंगलुरु रहूँगा। उसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह जनवरी को मैं सिंगापुर में हूँ, अट्ठाईस, उनतीस जनवरी काठमांडू, तीन, चार, पाँच फरवरी को मैं दुबई में रहूँगा। आप चाहें तो यहाँ पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। प्रिय साथियों, आज सबसे पहले बात करेंगे गुरु मंत्र में झूठे आरोपों से बचने के लिए सफला एकादशी का महात्मा है। छह राशि के बाद माइथोलॉजी स्पेशल बात करेंगे, क्या वाकई में शुभ कार्यों में काले रंग के कपड़े पहनना अशुभ होता है? और कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करेंगे राजनीति में सफलता प्राप्ति के विशेष राजयोग। लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। अगर आपके ऊपर भी झूठे लांछन आरोप लगते हैं, अच्छे काम करने के बाद भी बुराई मिलती है, यश मिलना तो दूर, दो गालियाँ और खाते हैं, तो ऐसी अवस्था में प्रिय साथियों, सफला एकादशी को सफल बनाने के लिए भगवान विष्णु की इस दिन नारायण की पूजा की जाती है, व्रत किया जाता है। कई वर्षों तक हमने कई बुरे कर्म कर लिए, लेकिन ये एक व्रत सारे पाप धोकर हमें पुण्यशाली बना देते हैं। इस दिन आपको अपने बड़े बुज़ुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए और अपने झूठे लांछन आरोप से दूर होने के लिए एक लोटे में शुद्ध जल, पाँच लाल पुष्प और अक्षत, थोड़े से चावल, एक चुटकी सिंदूर, तीन लौंग और एक कोई भी सिक्का डालकर पहले सूर्यदेव को अर्घ्य दीजिए। ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करते हुए माता पिता के चरण स्पर्श करके उन्हें उनके पसंद की वस्तु भेंट दीजिए और आशीर्वाद प्राप्त करें। शाम की आरती के बाद एक दीपक तुलसी में और पीपल के पेड़ के नीचे चार मुँह वाला दीपक प्रज्वलित करके आए। घर आकर झूठे आरोपों से मुक्ति की प्रार्थना करें और सुबह विष्णु जी का ध्यान करके दिन की शुरुआत करें। हो सके तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए, आपका दिन भी सफल होगा और साथ में झूठे लांछन आरोपों से आपको मुक्ति मिलेगी।
प्रिय साथियों, चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज पूरे दिन सफला एकादशी रहेगी और आज सुबह साढ़े दस बजे तक चित्रा नक्षत्र और बाद में स्वाति नक्षत्र रहेगा। आज ग्रहों से बनने वाले वाशी, आनंद आदि, सुनफा, लक्ष्मीनारायण, बुधादित्य का साथ मिल ही रहा है, लेकिन अतिगंड नया राजयोग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, मेष, कर, तुला और मकर है तो शश योग का लाभ मिलेगा। वहीं आज चंद्रमा और केतु का ग्रहण दोष रहेगा। आज चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे और आज के दिन अगर आप किसी शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो वो दो बार मिलेंगे। सुबह सवा दस से सवा ग्यारह बजे तक शुभ का चौगड़िया है। दोपहर को चार से शाम छह बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया है। कोशिश करेगा सुबह साढ़े सात से सुबह नौ बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाएँ। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। आज शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर वरना लव पार्टनर वो भी नहीं है तो दोस्तों के साथ मनभेद और मतभेद भुलाइए और दुश्मन मत बनाइए, दोस्त बनाइए। संतान से आपको हौसला बुलंद करने का मौका मिलेगा और परिवार के साथ भोजन करें, अच्छे विचारों को शेयर करिए। पति पत्नी के बीच सुखद वातावरण रहेगा, इसलिए दोनों मिलकर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की आराधना करिए। और बिजनेस में पार्टनरशिप से संबंधित कोई प्लान बन रहा है या कहीं लोन को अप्लाई करना है, कहीं से पैसे को लेकर कोई डील करनी, तो सुबह सवा दस से सवा ग्यारह या दोपहर को चार से शाम छह बजे के बीच में करिए। अगर आप गृहिणी हैं, घर चलाती है बड़े अच्छे ढंग से, लेकिन अब वर्किंग वुमेन बनना है तो थोड़ा घर परिवार से तनाव रहेगा, लेकिन प्यार मोहब्बत से समझाइए, मान जाएँगे। वर्क प्लेस पर दूसरे लोग आपके व्यक्तित्व की तरफ अट्रैक्ट होंगे। किसी वरिष्ठ व्यक्ति का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज व्यस्त भी रहेंगे और मस्त भी रहेंगे। सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, गर्म कपड़े न पहनना, ठंडी चीजों का सेवन करना आपको बीमार कर सकता है। आज सफला एकादशी के पावन अवसर पर भगवान नारायण को केसर मिले दूध का भोग लगाएँ और शाम को घी का दीपक प्रज्वलित कर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए। वृषभ राशि, पुरानी मानसिक और शारीरिक बीमारी में कमी या उससे छुटकारा मिल सकता है। आज नींद कमाना, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता, अज्ञात भय, थकान आपको महसूस होगी। बिजनेस में आप अपने काम को जल्दीबाजी भी करने के बजाय तौर और तरीके बदलिए। राज किसी से शेयर न करें, लेकिन कोशिश कभी कम न करें। आपके काम अच्छे ढंग से बनते चले जाएँगे। बुध आदित्य, लक्ष्मी नारायण, सुनफ और अतिगंड राजयोग के बनने से व्यवसाय में डील अच्छी होगी, यात्राएँ सफल होगी और व्यवसाय में वृद्धि के लिए आपको इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज मिलेंगे। जॉब करने वाले लोगों को थकान, बोरियत, झगड़ा, फसाद ये सब महसूस होगा। कॉम्पिटिटर सक्रिय हो रहे हैं, अलर्ट हो जाएँ। अधिकारियों से और सरकारी महकमे से जुड़े हुए लोगों से उलझने से बचना चाहिए। किसी प्रतिभाशाली व्यक्ति या जिसके पास बहुत ज्यादा हुनर है उससे मिलना या मार्गदर्शन मिलने का मौका मिलेगा। यह समय परिवार को शाम को समर्पित कर दीजिए। रिश्तों को और मधुर बनाने के लिए अपने जुबान से सिर्फ अच्छे शब्दों का प्रयोग करें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपनी कड़ी मेहनत से आज संतुष्ट हो जाएँगे। सफला एकादशी के पावन अवसर पर अगर किसी नए काम की शुरुआत करने जा रहे हैं तो उसे शुरू करने से पहले गाय को गेहूँ के आटे से बनी हुई रोटी और गुड़ रखकर खिलाएँ। आपके काम की शुरुआत अच्छी होगी और विष्णु जी का ध्यान करिए, आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी।
मिथुन राशि, अचानक कुछ आसपास परिवर्तन होंगे। आकस्मिक धन लाभ, शेयर बाज़ार, वायदा बाज़ार, ज़मीन जायदाद से अच्छी डील हो सकती है। जब तक कोई काम पूरा ना हो, जेब में पैसे ना जाए, किसी से काम के बारे में बोलिए मत, क्योंकि आपको आपकी ही नज़र बहुत बार लग चुकी है। आज शुरुआत उत्साह के साथ करिए, जॉब हो या बिज़नेस में, प्रयास लगातार करिए, आपको सफलता मिलेगी। और अटके लटके सरकारी काम और ना भटक जाए, इसके लिए नई मोडस ऑपरेंडी या रूपरेखा बनाइए। कारोबार को बढ़ाने के लिए उपयुक्त समय है, लेकिन आपको प्रचार प्रसार पर सोशल मीडिया पर ध्यान देना चाहिए। आप दूसरे काम के प्रति अट्रैक्ट ज़रूर होंगे, लेकिन काम ऐसा करिए कि लोग आपकी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाएँ। करियर से संबंधित बातों में ठहराव महसूस होगा और दूर होकर जो लोग आपके साथ काम कर रहे हैं उन्हें मोटिवेट करिए। पारिवारिक सहयोग प्राप्त होगा। आज धारदार हथियार, आग, करंट से खतरा हो सकता है, ध्यान रखिए। स्पिरिचुअलिटी की तरफ़ विचार बढ़ेंगे और सुरक्षित और ज़िम्मेदारी के साथ आज फाइनेंशियल डिसीज़न लीजिए। अपनी फैमिली के साथ बैठिए और ऐसा वक्त गुजारिए जिस पर कोई एजेंडा ना हो। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स पुराने और नए दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर जुड़ेंगे या कहीं पर भी ग्रुप डिस्कशन करके बड़ा लाभ कमाएँगे। स्वास्थ्य आज ढीला हो सकता है, ध्यान रखिए। सफला एकादशी पर आपकी ज़्यादातर समस्याएँ समाप्त हो जाए, खुशियाँ ही खुशियाँ आपके जीवन में दस्तक दे। और इसके लिए आप आज सुबह विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें और पीपल के तीन पत्ते लेकर उन पर लाल रौली से यानी कुमकुम से ओम नमो नारायणाय लिखकर भगवान नारायण को अर्पित कर दीजिए। कर्क राशि की बात करते हैं। ज़मीन और जायदाद के मामले सुलझाइए। खरीद फरोख्त, रेनोवेशन, डॉक्यूमेंटेशन कुछ भी हो सकता है। बिज़नेस में ध्यान रखें कि गुस्सा करना परिस्थितियों को बिगाड़ भी सकता है, बनते काम में अड़चन आ सकती है। ग्रहण दोष के बनने से घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता, नेगेटिव वातावरण रहेगा। इसलिए और उलझने की बजाय पैसों को संभाल करके wrong shopping, wrong wrong investment, व्यर्थ के वाद विवाद आपको परेशान कर सकते हैं। ज़्यादा भागिए मत, स्मार्ट वर्क करिए। करियर में अपने आप को आप ऐसा लगेगा पीछे छूट रहे हैं, कोई पीछे नहीं जा रहे हैं। आप निराशा से दूर रहिए, क्रोध पर नियंत्रण रखिए और बुद्धि में जब भी इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज़ आए तो तुरंत अप्लाई करिए। घर की व्यवस्था को उचित बनाए रखने के लिए आज आपको ही कुछ करना होगा। आज ट्रैवल करें तो धैर्यपूर्वक परिस्थितियों का आकलन करके करिए। अपने जीवन के दृष्टिकोण को पॉजिटिव रखिए। सामाजिक और पारिवारिक रूप से आपसे आज कोई गलती होने वाली, ध्यान रखिए। इसलिए कोई भी काम सोच विचारे बिना नहीं करें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपनी पढ़ाई अपने काम पर ध्यान दीजिए। आज शरीर में थकान और आलस्य आपको परेशान करेंगे। कोई पुरानी बीमारी वापस आ सकती है, ख्याल रखिएगा। आइए बात करते हैं सफला एकादशी पर आपके साथ बड़े बुज़ुर्गों आशीर्वाद रहे। घर परिवार में, प्रोफेशनल लाइफ में लंबे समय से चले आ रहे तकलीफ और परेशानियाँ दूर होकर आप शांति से जीवन गुजारें। इसके लिए आपको पीपल के जड़ में एक लोटा जल चढ़ाकर दिन की शुरुआत करनी चाहिए। घर आकर विष्णु जी का ध्यान कर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए और व्रत करना चाहिए।
बात करते हैं सिंह राशि की। छोटे हो या बड़े हो, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, दोनों मिलकर या दो चार जो भी है, बॉन्डिंग मज़बूत करिए। माँ बाबूजी यही तो चाहते हैं कि बच्चों में एकता रहे। व्यवसायिक व्यवस्था में सुधार आएगा। ज़्यादातर काम समय पर पूरे करने के लिए आपको डेडलाइन तय करनी पड़ेगी। अपने आसपास चापलूस लोगों से दूर रहें। वो आपको चने पर, चने के झाड़ पर चढ़ाने की कोशिश करेगी और आप चढ़ने की कोशिश मत करिएगा, वहीं रहिए। करियर निर्माण के क्षेत्र में उम्मीद की एक नई किरण जग रही जो भविष्य में लाभ और सुख ज़रूर प्रदान करेगी। सुनफा और अतिगण राज्यों के बनने से परिवार में या प्रोफेशनल लाइफ में जिम्मेदारियाँ आपके कंधों पर आने वाली हैं। और याद रखिएगा, उन्हीं के बाजुओं पर इंसान ज़िम्मेदारी डालते जिनके बाजुओं में ताकत होती है, वो ताकत आपके पास है। धन से संबंधित शुभ समाचार प्राप्त होंगे, पैसे से पैसा कमाने का मौका मिलेगा। घरेलू संपत्ति या व्यावसायिक संपत्ति खरीदने का आपको मौका मिल रहा है, चूके मत। कागजात और जेवरात संभाल के रखिए, चोरी का खतरा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, अकेलापन, उदासी, सब लोग अच्छा कर रहे हैं, मैं ही अच्छा नहीं कर रहा हूँ या नहीं कर रही हूँ, ये विचार ही आपको तकलीफ़ में डालेंगे। आत्मसम्मान और विश्वास बना के रखिएगा और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहिए, सावधान रहिए, लापरवाही मत करिए ट्रैवल में, वरना दिन डिस्टर्ब हो जाएगा। सफला एकादशी पर अपने परिवार के सदस्यों की समृद्धि के लिए दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर थोड़ा इत्र डाल दीजिए। भगवान नारायण को अर्पित करते हुए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और शंख में कुछ जल बचा कर रखिए और उसे प्रसाद के रूप में हल्का सा ग्रहण करके बिल्कुल हल्का एक बूंद और बाकी घर में दुर्वा के साथ छिड़काव कर दीजिए। आपके परिवार में सुख, शांति और समृद्धि रहेगी। बात करते हैं कन्या राशि की। धन को निवेश करना, पैसे खर्च कम करना, पैसे से पैसे कमाने के बारे में एटलीस्ट विचार करना आज शुभ रहेगा। वर्क प्लेस पर आप अपनी वर्किंग एफिशिएंसी और वर्किंग कल्चर में सुधार के लिए आज सफलतम प्रयास करेंगे। समाज में मान और सम्मान बढ़ेगा, घरेलू चीज़ें और ऑफिशियल चीज़ें खरीदने का बंद करेगा। जो घरेलू काम करती हैं, गृहिणी हैं, जो घर परिवार तो बड़े अच्छे ढंग से चला सकते हैं, लेकिन अब उनको प्रोफेशनल ज़िम्मेदारी भी अपने कंधों पर लेनी चाहिए, आप निभा पाएँगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, दूसरों की समस्याओं को ज़रूर सुलझाइए, लेकिन अपनी समस्याओं से भी आप निडरता से सामना करिए। सेहत के मामले में मानसिक और शारीरिक तनाव आपको परेशान करेंगे। आज बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस और शेयर बाज़ार से जुड़े हुए काम आप निपटा लीजिए। ग्राहकों के साथ उलझने से व्यापारियों को बचना चाहिए और टारगेट को तेज़ी से पूरा करने के लिए मोडस ऑपरेंडी तय करनी चाहिए। बिज़नेस में आप किसी खास काम को निपटाने की कोशिश करते हुए नज़र आएँगे। कोई सरकारी काम रुका है तो उसे पूरा करने के लिए आज आपको अच्छा मौका मिलेगा। लक्ष्मी नारायण सुनफर अतिगण राज्यों के बनने से बुद्धि बहुत अच्छी चलेगी और ट्रैवल से लाभ मिलेगा। सफला एकादशी पर अपने बिज़नेस और जॉब में वृद्धि के लिए एक तांबे का चौड़े मुँह वाला कलश लीजिए। अब उस कलश में श्री विष्णु जी के किसी भी मंदिर के मुख्य द्वार और गाय के खुर के नीचे की थोड़ी सी मिट्टी लेकर रख दीजिए। अब उस कलश को अपनी दुकान या ऑफ़िस के गेट के पास रख दें और नियमित रूप से अपनी दुकान या ऑफ़िस खोलते समय धूप उस कलश में ज़रूर जलाइए। देखिएगा आपको सुख समृद्धि का आशीर्वाद मिलेगा।
प्रिय साथियों, आइए छह राशि बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करते हैं। क्या वाकई में शुभ कार्यों में काले रंग के कपड़े पहनना अशुभ होता है? धार्मिक दृष्टि के अनुसार शनि देव को अति प्रिय माना जाता है कि काला रंग उनका अति प्रिय, लेकिन जब बात नकारात्मक प्रभाव की आती है तो काले रंग से जुड़ी हुई समत समस्त ऊर्जा को राहु ग्रह चलाते हैं। ऐसे में काले रंग के कपड़े पहनने से सोच और स्वभाव दोनों में कहीं ना कहीं नेगेटिविटी हावी होने लगती है। विज्ञान का मानना है कि लोग काले रंग के कपड़े इसलिए ज़्यादा पहनना पसंद करते हैं क्योंकि ब्लैक कलर पावर और क्लास को दर्शाता है और व्यक्ति की पर्सनैलिटी निखर कर सामने आती है, जिसके चलते व्यक्ति का मन अधिकतर अशांत रहता है। इसलिए शुभ कार्यों में काले कपड़े नहीं पहनना चाहिए। बात करते हैं तुला राशि की। आत्मसम्मान और विश्वास के साथ आप दिन गुजारेंगे। उत्साह से दिन की शुरुआत हुई तो पूरा दिन शानदार रहेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपनी प्रैक्टिस और अपने काम के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा खुद को और अपने परिवार को वक्त दीजिए। वर्क प्लेस में यदि आप अपने काम, प्रमोशन या किसी और चीज़ के बारे में सोच रहे हैं तो आपको थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। Electric, electronics, computer software, IT profession लोगों के लिए चाहे वो जॉब करते हैं, बिज़नेस करते हैं, नई डील, मुनाफा बड़ा दिख रहा है और काम पर ध्यान दीजिए। वाशी योग के बनने से और अतिगण राज्यों के बनने से वर्तमान समय में उपलब्धि हासिल करने का दिन है। बस गलती नहीं करें, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करें, आँख खोल के काम करें ताकि आपको इस समय अपनी पूरी मेहनत और उससे निकली हुई ऊर्जा और उससे पूरा परिणाम मिल सके। वर्क प्लेस पर आ रही समस्याओं को सुलझाने में उच्च अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर का सहयोग मिलेगा। सहकर्मियों से आपसे संबंध भी सौहार्दपूर्ण बने रहेंगे। गाड़ी, मकान और स्थायी संपत्ति खरीदने का मन है तो बहुत सही टाइम है, आप इस पर रूपरेखा बनाइए और जैसे मलमास खत्म हो जाए खरीद दीजिए। अपनी ज़रूरत की चीज़ें ज़रूर खरीदिए, लेकिन विलासिता पर धन खर्च न करें। बदलता मौसम आपके स्वास्थ्य में बदलाव ला सकता है, आपको सर्दी, जुकाम, छाती की तकलीफ़ दे सकता है। अलर्ट रहिए। सफला एकादशी पर भगवान विष्णु जी की पूजा के समय चंदन घिसकर एक कटोरी में रख दीजिए और जब पूजा समाप्त हो जाए तो दोनों हाथ से भगवान को पुष्पांजलि चढ़ाने के बाद उस कटोरी में से चंदन लेकर अपने बच्चे के मस्तक पर तिलक लगा दें। इससे बच्चे की याददाश्त तेज होगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। थोड़े कानूनी दावपेच, टेक्नोलॉजी, कुछ इंटेलिजेंस की चीज़ें आप भी सीखिए। जो लघु और कुटीर उद्योग चलाते हैं, घर से ही काम कर रहे हैं, उनको आज लाभ मिलेगा। नए लोग उनके साथ संबंध बनाएँगे। तनाव न पालिए। नकारात्मक बोलने से बचना चाहिए और आपकी नकारात्मक वाणी रिश्ते खराब कर सकती है। ऑफ़िस में ज़िम्मेदारी निभाते रहिए, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये जिम्मेदारियाँ लाभ एकत्र कर रही है। समय पर काम पूरा करने के लिए बेहतर होगा कि मन में ध्यान केंद्रित करिए। सामाजिक संबंधों को और मज़बूत बनाने की आवश्यकता है, इसमें देरी करनी नहीं चाहिए। दान, पूजा पाठ, पुण्य, किसी की मदद करने का मौका मिले तुरंत करिए। आप अपने जीवन में चरित्र को और श्रेष्ठ बनाने के लिए आज काम करेंगे। संयुक्त परिवार का आनंद उठाइए, हर एक को एक स्पेस दीजिए और गड़े मुर्दे उखाड़ने से बचिए, यानी पुरानी बातों करने से बचिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, ये आपका दिन है, एंजॉय करिए।
सफला एकादशी पर किसी भी काम में अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए भगवान विष्णु जी की पूजा के समय दो हल्दी की गांठ पूजा स्थल पर रख दें और अगले दिन जब भी उस काम से निकलें तो उन हल्दी की गांठ को पीले कपड़े में लपेटकर अपने दाएँ हाथ की भुजा पर बाँध के जाइए और काम होने के बाद उसे बहते जल में प्रवाहित कर दीजिए, पेड़ पौधे में डाल दीजिए। धनु राशि की बात करते हैं, आमदनी कैसे बढ़े, पैसे से पैसा कैसे कमाया जाए, इस पर ध्यान दीजिए। वर्क प्लेस पर किसी से बातचीत करते समय अपनी ज़ुबान पर नियंत्रण रखिए। जल्दीबाजी के काम से बचिए। बिज़नेस में ग्रह स्थिति संतोषजनक रहेगी और इस समय आप अपनी प्रतिभा यानी स्किल क्वालिटी का लोहा मनवाने में, अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल करने में आप सफल होंगे। अपने रूटीन को थोड़ा बदलिए, सब अच्छा हो जाएगा। सोनफा, वाशी और अतिगण राज्यों के बनने से जॉब और बिज़नेस में कानूनी अड़चने और टेक्नोलॉजी आप खुद सीख लीजिए, किसी पर मोहताज होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। व्यापार भी गति पकड़ेगा। धन लाभ, पैसे से पैसे कमाने का अवसर मिलेगा और आप अपने लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बेहतर समय गुजारेंगे। आज दाम्पत्य जीवन में रोमांच और रोमांस बढ़ेगा और घर और बाहर प्रसन्नता रहेगी। बाहर जाने का मन है तो तुरंत निकलिए। परिवार का सहयोग प्राप्त करना है तो पहले दीजिए। युवाओं के लिए आज का दिन शानदार है। कहीं जॉब के लिए अप्लाई करना है, किसी से बात करनी है तो शुभ रहेगा। सक्रिय रहिए आज। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज आपका दिन है। करियर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण डिसीज़न आज ले लीजिए। सफला एकादशी पर पाँच सुहागिन महिलाओं को बिना नमक का या मीठा भोजन करवाएँ। दाम्पत्य जीवन में क्लेश कट जाएगा और लाभ ही लाभ मिल जाएगा। मकर राशि, आपकी जॉब क्या है? आप दिन भर किस काम से जाने जाते हैं? उस काम में थोड़ा तब्दीली लेकर आइए, परफेक्शन लेकर आइए, टाइम चुराइए ताकि फ़ैशन, पैशन और हॉबीज को टाइम दिया जा सके। बिज़नेस में दूरदृष्टि रखते हुए निर्णय लेने की आवश्यकता है। व्यवसायिक यात्रा सफल रहेगी। किसी बड़ी समस्या का हल सहज ही प्राप्त हो जाएगा। अप्रत्याशित लाभ भी आज मिल सकता है। वर्क प्लेस पर अधिकारियों का सहयोग मिलेगा और बेरोजगारी दूर करने के प्रयास सफल होंगे। एक दूसरे की बातों को और विचारों को समझने में वक्त लगाइए। परिवार में अगर व्यापार जुड़ा हुआ है, सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं, तो छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करने में ही समझदारी है। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में आज खरीदारी, रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। कोशिश जारी रखिए। बुज़ुर्गों की और छोटे बच्चों की सेहत खराब हो सकती है, ख्याल आपको ही रखना पड़ेगा। आज आपके कंधे पर ज़िम्मेदारी आने वाली, जिसे निभाइए। आज ज़ुबान से अच्छे शब्द आपको लोगों का मुरीद बनाने में मदद करेगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपके अपने आसपास अगर आप नेगेटिविटी देखोगे तो सिर्फ़ वही दिखेंगे। आप सिर्फ़ सकारात्मक सोचिए, आपका दिन है। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। सफला एकादशी पर अपने घर की सुख शांति के लिए और तरक्की के लिए रात के समय भगवान विष्णु जी का ध्यान करते हुए भजन कीर्तन करें। कहते हैं, एकादशी की रात को जागकर भगवान का ध्यान करने से हज़ारों वर्षों तक की गई तपस्या का फल प्राप्त होता है। कुंभ राशि, समाज, परिवार, गली मोहल्ले और सोसाइटी, सोशल लाइफ पर आज वक्त गुजारिए।
बिज़नेस में कर्मचारियों के अंदर मोटिवेशन भरिए, सकारात्मक रवैया बनाइए, नेगेटिविटी से दूर रहिए। आपकी आज जहाँ पर ज़रूरत है सिर्फ़ वहीं रहिए और एकाग्र रहिए। ज़रूरत खत्म, निकल जाइए, प्रोडक्टिव काम करिए। ऑफ़िस में अपने प्रोजेक्ट पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इस प्रोजेक्ट के बारे में आपने बहुत मेहनत की, इसी से आपका प्रमोशन होगा। किसी पुराने मित्र या कलीग से मुलाकात आपको खुश कर देगी और खुशनुमा वादें, यादें आपके भीतर आ जाएगी। घर का वातावरण सुखद और मंगलमय बनाने के लिए आपको ही कोई त्याग करना पड़ेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर, सक्सेस के लिए कहीं मत जाइए, आपके भीतर ही सब कुछ है। अपने ऊपर विश्वास करिए, सेल्फ प्ले और सेल्फ स्टडी करिए। जल्दीबाजी से हानि होगी। असंतुलित भोजन और गलत समय पर भोजन आपके पेट को खराब करेंगे। परिवार के महिलाओं को सम्मान दीजिए, अगर वो पर्सनली कुछ करना चाहते हैं तो उन्हें मोटिवेट करिए। भोजन में सिर्फ़ मौसमी चीज़ों को ही प्रयोग में लीजिए। ड्रिंक और ड्राइव और रात को ट्रैवल आपको दुर्घटनाग्रसित कर सकता है, इसलिए ध्यान दीजिए। मत करो यात्रा में इतनी मस्ती, ज़िंदगी नहीं है सस्ती। सफला एकादशी पर पीले रंग की धातु के लोटे में गंगा जल डालकर उसमें थोड़ी सी पीसी हुई हल्दी मिलाए और उसमें एक सिक्का डालकर अपने ऊपर से सात बार उबार कर बहते जल में आप उसे डाल दीजिए और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए। घर परिवार में शांति ही शांति होगी। मीन राशि, आज ननिहाल की तरफ़ रुख करिए, बातचीत करिए, अच्छा लगेगा। ग्रैंड दोष के बनने से बिज़नेस हो या जॉब में मानसिक अशांति, व्यर्थ की भागदौड़, लीगल कॉम्प्लिकेशन, तकलीफ़, हर चीज़ डिले होना, डिस्टर्ब होना, लाभ की बजाय हानि हो सकता है। ध्यान रखें, समय एक साथ किसी का नहीं रहता है। अपनी योजनाओं और गतिविधियों को किसी के साथ शेयर न करें। नौकरी करने में लापरवाही बर्दाश्त मत करिए। आप जो भी काम करते हैं उसे संभाल कर रखिए। रोज़गार में वृद्धि के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। संतान और बड़े बुज़ुर्गों के साथ भावनात्मक रिश्ता और गहरा करिए और तंदुरुस्ती के लिए योग प्राणायाम करिए। निराशावादी लोग एनवायरमेंट से तुरंत दूर हट जाएँ। घर के बड़े बुज़ुर्गों की तबीयत पर ध्यान दीजिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ आज ट्रैवल करना, कुछ अच्छी खरीदारी करना भविष्य के लिए रूपरेखा बनाने के लिए शुभ है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स का आज पढ़ने में मन नहीं लगेगा, बल्कि नेगेटिविटी छाई रहेगी। स्किन की प्रॉब्लम हो सकती है, ख्याल रखिएगा। सफला एकादशी पर शाम के समय तुलसी के पौधे में गाय के घी का दीपक प्रज्वलित करें। घर की गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाएगी। मेरे प्रिय साथियों, अब आइए बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान में राजनीति में सफलता के योग। यदि सूर्य जो है वो ग्रहों के राजा है तो राजनीति में भी क्या होता है, राज करने के लिए जो नीति अपनाई जाए उसे राजनीति कहते हैं। यदि सूर्य स्वराशि या उच्च राशि में हो, सिंह मेष में होकर केंद्र या त्रिकोण आदि शुभ भावों में विराजमान हो तो राजनीति में सफलता मिलती है। लग्न टेंथ सेवंथ हाउस में शनि स्वग्रह उच्च राशि विराजमान हो तो राजनीति में सफलता मिलती है।
इसके साथ साथ जब भी वृश्चिक लगन, मेष लगन, मकर और कुंभ लगन हो तो राजनीति में सफलता ज़रूर मिलती है। फिफ्थ हाउस स्ट्रांग और फोर्थ हाउस पब्लिक का वो स्ट्रांग हो तो इंसान की पब्लिक में इमेज बेहतर होती है। और भाग्य स्थान मज़बूत हो तो उसको पारिवारिक विरासत में राजनीति मिलती है और वो उसे आगे बढ़ाते हैं। राजनीति को व्यापार बनाकर या व्यापार सोचकर आप काम करेंगे तो हो सकता है आप फेल हो जाएँ, लेकिन पब्लिक के लिए वाकई में कुछ अच्छा करना है तो आपके ग्रह कमज़ोर भी होंगे तो शनिदेव लगातार आपकी मेहनत को देखते हुए आपको ऐसा आशीर्वाद देंगे कि आप सफल राजनीति के बन सकते हैं। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। इसके लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।